Hey guys, good morning, welcome back to another vlog. अभी हम कुछ दिन पहले आप लोगों को बताया था railway group D result के बारे में, यानी कि फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट मेरा हो गया था। कितनी मुश्किल से मैं फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट पास कर पाया था। ऐसे बहुत से कैंडिडेट होंगे जो फिजिकल पास करने के लिए बहुत सारी कोशिशें की होंगी मेरी तरह, यानी कि पैर में फ्रैक्चर हुआ होगा, इलाज कराए होंगे, दवा खाए होंगे, जूता लिए होंगे, तरह तरह के खर्चे किए होंगे, होने के बाद भी आज railway group d का जो रिजल्ट है गोरखपुर वाला वो आ चुका है। और फाइनल रिजल्ट में मेरा कितना नंबर है, मेरा हुआ कि नहीं, मैं वो सारी चीज़ें शेयर करने वाला हूँ, क्योंकि गोरखपुर जोन से जो भी कैंडिडेट हैं उनका अभी कट ऑफ डिक्लेयर नहीं किया गया है, बल्कि डीवी का डायरेक्ट डेट दे दिया गया है और उनका रजिस्ट्रेशन नंबर दे दिया गया है, डेट टाइम ये डिक्लेयर कर दिया गया है। तो फाइनली मेरा, मैं अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, मेरा जो railway group d में नंबर था वो 69.82 था, ठीक है, और मेरा रेलवे में Selection नहीं हो पाया है, यानी कि फर्स्ट डीवी मेरा नाम नहीं आया, लिस्ट में नाम ही नहीं है। पता नहीं आगे सेकेंड डीवी में कितना कटाव बनाएगा, क्योंकि कटाव ही नहीं बताया, डायरेक्ट वो, अ, लिस्ट बनाकर दे दिया हुआ है कि नहीं, ठीक है। तो ऐसे में मैं कहना चाहूँगा जो भी कैंडिडेट का Selection हुआ है उनको भाई बहुत बहुत बधाई कि आप लोग उस पात्र हैं। हम लोग उस पात्र नहीं थे, शायद Selection उस वजह से नहीं मिल पाया, लेकिन दुख की बात है कि इतनी सारी चीज़ें करने के बाद, यानी कि फिजिकल बहुत मेहनत से तैयार करने के बाद नहीं हो पाता है, तो वो फीलिंग्स जो पास नहीं हुए हैं वही बच्चे जान सकते हैं। तो आप लोगों को भी अगर ऐसा होगा, आप लोग फिजिकल के बाद भी अगर नाम नहीं आया है तो वेट करिए, सेकेंड डीवी थर्ड डीवी का हो सकता है नाम आ जाए, ऊपर वाले से दुआ करिए, क्योंकि मेरा नहीं हुआ है, पर्सनली मेरा भी नहीं हुआ है, और 69.82 था। तो आपका Selection हुआ है तो कितने मार्क पे हुआ है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और रिजल्ट अगर आप नहीं देखे हैं तो रिजल्ट जाकर देख लीजिए, एन ई आर वेबसाइट पे अपलोड हो चुका है, ठीक है। और जैसा होगा आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और किसी तरह की आप लोग भावना अपने दिमाग में मत लाइएगा, जैसे अभी सेकेंड डीवी थर्ड डीवी आएगी, आ सकती है, लिस्ट में नाम आ सकता है, आप बाहर नहीं हुए हैं फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट में यदि पास आउट है तो, ठीक है। बाकी जो कैंडिडेट पास आउट है तो भाई आप लोग जाइए अपना डीवी मेडिकल कराइए, Selection लीजिए, हम और आप लोग दुआ करिए कि हम लोगों को भी हो जाए तब तक के लिए, ठीक है। आज के व्लॉग को हम यहीं पे एंड करेंगे। Bye, thanks for watching this video guys.